साथ श्रीकाल अजीत वेब टीवी देख रहे सारे दर्शकनदा स्वागत है मैं आहर प्रीत को और ते अजीत खबरां देश बुलेटन विच्छ सब तो पहला नजर मार देयां आज दियां खास-खास खबरां थे सुखपाल खहरा ने किया कैप्टन अमरिंदर सिंगवलों आरूशा आलमनों अपनी रहाइश विच रखना देश दी सुरख्यालेई वड़ा खत्रा चंडिगर्दी सेक्टर स्तारां विच प्रेम व्यादे मामले नू लैके लड़का लड़की पक विच जम के होई कुटमार नमाशैर पुलिस ने पांच करोड दी हैरोईंस मेत दोनु कीता काबू पंजाब विदान सबा विच विरोधी तिर्द्यागू सुखपाल खेरा ने मुख मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग ते गंबीर इलजाम लगाँ देया उना दी दोस्त अरूशा आलम नो मुल्क दी सुरख्यालेई खत्रा दसे आए खेरा ने एस बारे राहूल गांदी नो चिठी लिखके कैप्टन ते एक्शन लैंड लेके हाए उना क्या के कैप्टन नो मुख मंत्री दे ओदे ते रैंडा कोई हक नहीं उना वल्लों एस बंदी खेरा ने एक वीडियो क्लिप वी राहूल गांदी नो पेज आए जिस वीच कैप्टन अपनी पाकिस्तानी दोस अरूशा आलम नाल शराप पी रहने खेरा था क्याना ए कि पाकिस्तानी रख्या विशलेशक अरूशा आलम नो मुख मंतरी दी सरकारी रिहाइश टे ठहरा के मुख मंतरी अमरिंदर सिंग वल्लों अन्यातिक काम कीते जा रहे ने मैं राहूल गांदी जी नो क्या है वा के ए जड़ा चीफ मिनिस्टर दी रहेश दे उते एक पाकिस्तान दी डिफेंस एनलिस्ट अरुसा आलम दा रहना ओ अपने आप इस देश दी सिक्यूरिटी नो एक बहुत बड़ा खत्रा क्योंकि हर पाकिस्तान दा नागरिक जदो चल रैंड चलिया इस देश दी इस यात्रा विच अरुसा आलम ने एफ आर आर नो ए नहीं दस्या के ओ चुतारी नंबर सेक्टर दो पंजाब दे मुख मंत्री दी ऑफिशल रहेश गादे उते रुकन गे अदे सोड़ा मार्च दो हजार स्तारा नो सों चुक समागम विच ओ राजपा वन जानगे एस सारी एक ब्रीच ओफ सिक्यूरिटी कीती है दूसरा मैंनू लगदा वा कोई वटी गाल ने की के आई एस साई नहीं एस रुसा आलम नो पंजाब दे मुख मंत्री दे विच कार विच बतौर एक जसूस प्लांट कीता हुए और किसे भी कॉंग्रि प्रेम व्यादे मामले नू लएके चंडीगर दे सेक्टर स्तारां विच लड़का ते लड़की पक विचाले जम के कुटमार हुई ए पूरी कटना सेक्टर स्तारां दे थाने नेडे ही वापरी पार पुलिस वलो मामले विच कोई कारवाई नहीं कीती गई जानकारी मुता अबक बलजीत सिंग नामक लड़के ने लड़की नाल प्रेम व्या किता सी ते कोज समय बाद लड़की दे वारस उसनो लेके गए सान मामले दी सुनवाई अदालत विच चाल रही है आज जदो लड़का पाख दे लोक कोट विच पेशी तो बाद वापस आ रहे सान ता ल जड़े अंतर सर बेठे ने ओक इंदे ने थोनों कोई हाथ मिन ला सकता ऐसा ही लक्षिक मार और बाद चाके पेलावी ना इद्दा गल किती प्यों साथ ना बंदे सी उत बोल लेनी है उनने ने पताई चार बंदे ने ए बंदे खासे आये हुए नहीं उनसा ने मारंदी को बसी मारे शर बया करा के बिना मरजी तों कुडिनु मकराता था ख़पअगा ने मेरे चल्मन किती तक बास मेरा इंथाब करो जीमारी ने पूसा ने तोनी ना किसने ना रोश भारे घ्र मार्ण काट ने जाए ने बूमन साल दे विच्छे पिछले सत मिन्नेतों साथा केस चाल जा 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 जी ते इनना नूँ पुल्स सारे रोज बला रहे जी आ लोक नहीं आ रहे जी आखिरकार आसी हाई कोट चे गे उनना नूँ रिक्वेस्ट किती ते उनना ने ना ते परचा देन दा क्या कभी इनना त दस भी बंदे लाके ते ऐसी ता मैं प्राहते असी सारे अंतर बैठे थी ते इननने एक मोटर साइकल आरा मुंडा के लिया दस बारा बंदे ने तो उन्हों के रके थे पुल्स कोई गल्त भ्यान दे रहे ने जदकी साथी मेरी कुड़ी आया ओ उधे चुकी है कि मिन्नू इननने कुट मार करके दो लाख तीज आरपिया तो पंतरा तोड़े सोना इननने लेकर रख्या हुया और नकली मैरीज दा साटिफिकेटर जो की अल्रेडी हाई कोट दे विच भी केस चाल दया है नहीं ते उसारी है जैसे मैंने आपको अभी बताया यह बिल्कुल तुरंत प्रवाब से ही आप मेरे को यह बात फिस रहे है और यह चीज अभी मेरे संग्यान में नहीं है अभी मैं कन्फरम करता हूँ इसको क्योंगी एक दो मिनिट पहले की बात है तो थोड़ा समय दीजिए मैं पता करता हूँ इसको क्या बात है ना के दोरान एक काले रंग दी कार नो केर के जदो तलाशी लई गई ता कार विच स्वार कुल दीब सिंग उरुफ ककी ते शमशेर सिंग उरुफ सम्मा दोमे वासी दोलोत वर पासों एक किलो हैरोईन ब्रामत कीती गई फड़ी गई एस हैरोईन दी कुमांतरी बजार विच कीमत पांच करोड पे बन दिये पुलिस मताबक दोशियां ते पंचाब दे कई थानेया विच पहलना ही कई मुकद में दर्जने जिस्ते विचुंग दो व्यक्ती बैठेर संद जिनान काभूगरंते एक किलो हीरोईन ब्रामत होई जेड़ा एक देच कुल्दीब सेंख ककी है उदे खलाब करीब जिनान को पुष्की चारी है दर्णने पुष्की जो भी समने आएगा उस्तार अगली कारवाई अमलचले लिए दिचावेगी विदेश मंतरी सुष्मा सवराज ने राजसभा विच कुल्बुशन जादव ते उनारु पाकिस्तान विच मिलन गई उना दी माता ते पतनी सबंदी ब्यान देता राजसभा विच अपने संबोधन विच विदेश मंतरी सुष्मा सवराज ने कहा के कुल्बुशन जादव ते परिवार दी मुलाकात कूट नितिक कोशिशा नल होई सी उना क्या के पाकिस्तान ने एस मुलाकात नो प्रॉपे गंडा बनाया जादव दी मा सिरफ साड़ी पहन सक दिये पर उना दे कपड़े भी बदलवाए गए मेडिया नो माते पतनी दे नजीक और दिता गया जो के शर्ता दे खिलाप सी विदेश मंतरी ने क्या के पाकिस्तान जादव दी मा पतनी दिया जुतिया नाल वी शरारत कर सकदाए एसे तरह राजसबा विच्च कांग्रिस दे सीनियर मेंबर गुलाम नभी अजादने के हा के कुल बुशन चादव दे परिवार दा पाकिस्तान वलों अपमान पूरे देश दा अपमाने हमारे बीच ये सपष्ट समझाता था कि मीडिया को श्री जादव की मा और पतनी के नजदी काने की अनुमती नहीं दी जाएगी लेकिन पाकिस्तानी प्रेस को ना केवल परिवार के समीप आने का मौका दिया गया बल्कि उन्हें तरह तरह के अप्षब्दों से संबोधित करके परिशान किया गया ताने उलहने दिये गए उन पर जूटे आरोप लगाए गए और उनके सामने श्री जादव को जबरन आरोपी सिद्ध करने का प्रियास किया गया दूसरा सुरक्षा के नाम पर परिवार के सदस्यों के कपड़े तक बदलवा दिये गए और पहनने के लिए अपनी और से वस्त दिये गए श्री जाधव की माँ जो केवल साड़ी पहनती है उन्हें साड़ी की बजाए सलवार कुर्ता पहनने पर मजबूर किया गया उनकी पत्नी की बिंदी चूड़ी और मंगल सूत्र भी उतरवा दिये गए यहां सुधार करना चाहती हूँ केवल पत्नी की नहीं उनकी माते भी चूड़ी बिंदी और मंगल सूत्र उतरवा दिया गया और उसके बाद जो उन्होंने मुझे कहा कि बैचते ही कुल भूशन ने मुझे कहा बाबा कैसे है क्योंकि मेरे माते पे बिंदी और मेरे गले में मंगल सूत्र ना होने के कारण उसे ये शक हो गया कि शायद उसके पीछे से कोई अशुब घट गया है और ये कहते कहते उनका गला भराया दोनों की मतब दोनों सुहागिनों को विद्वा के रूप में पती और बेटे के सामने पेश किया बेद्वी की इस से बड़ी इंतहा पाकिस्तान नहीं कर सकता है पाचपा संसद मेंबर ते केंधरी कानून मंतरी रवी शंकर परसाद वलोन लोकसमा विच तिन तलाक बिल पेश किता गया एस जोरान कानून मंतरी ने लोकसमा विच केहा कि ए कानून औरतां दे हका इंसाफ लईए ना कि किसे पूजा रसम जानता रम लईए ओधर आजदूदीन वैसी ने बिल दाव विरोद कर दियां के आहा कि ए बिल बुन्यादी हका दियों लंगनाए ते एस विच कानूनी ताल मेल दी कमी है पूरा कानून ना किसी पूचा का है न प्राथना का है न इबादत का है न मजब का है ये कानून है नारी न्याय नारी गरिमा और नारी समान का दूसरी बात में कहना चाहूंगा सुप्रीम कोट ने तलाके बिड़क को गैर कानूनी कहा अगर उसके बाद भी तीन तलाक चलता है लोग पहिनाए सरकों पे ठेकती जाती है उनके गुजारे का कोई इंजाम नहीं होता है तो क्या ये सदन खामोश रहेगी सुप्रीम कोट न अगर ये पाप किया जाएगा तो क्या ये सदन खामोश रहेगी तीसरी बात ये लोग राइट टू इक्वालिटी की बात कर रहे है ये फंडमेंटल राइट की बात कर रहे है माननिय ध्यक्ष महोदिया आज इस सदन को ये तै करना है कि तीन तलाक की पीडित पहिलाओं का बेटियों का देहनों का फंडमेंटल राइट है या नहीं ये तै करना पूलेगा ये सरकार ने ये कानून लाया है सिर्फ इस पे चार क्लॉज है अब एक बात कहीं जा रही है बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ है मेरे पास आज सुबक ये ख़बर है रामपूर में कि पत्ती लेट से उठी उसको कीन तवाग दे दिया तो ये बिलकुल कानूनी है और भारत के संविधान के कंकरेंट 20 के इंटरी 5 में इस सदन को पूरा अधिकार है इस कानून को लाया है मैं आपसे आगरा करूँगा कि मुझे इस कानून को इंटर्डूश करने के रमतित दी जाए इने तक जेल विच बंद रेंट तो बाद रायपूर दी CBI कोट विच सुनवाई होई जिस्तो बाद आखरकार कोट वलो वर्मानू राहत दे दिती गई जीकर योगे कि उत्तर परदेश दे गाजिया बाद तो पत्तरकार विनोध वर्मा दी गिरफतारी बीती स्ताई अक् विजिलेंस दे टीम ने DSP जलालाबाद दे गानमैन हवालदार सुखदेव सिंग नूँ वी हाजार पे रिश्वत लेंडियां रंगे हथी काबू किताई हवालदार सुखदेव एक आरेंपी डॉक्टर कोलो नशे दियां गोलियां वेच्चन दे पर्चे दे नाते रिश् मामले दी शिकायत दे विजिलेंस ने उक्त हवालदार नूँ गिरफतार कीताई इस तरे विंग श्रोमनी अकाली दल दी परदान बीबी जागीर कौरने इस तरे विंग अकाली दल दी कोर कमेटी दी पहली सूची जारी कीती है पार्टी दे चंडिगर स्थित मुख दफ्तर तो एस सबंदी जानकारी देन्या बीबी जागीर कौरने के हाँ कि श्रोमनी अकाली दल दे परदान सरदार सुखबीर सिंग बादल दे आदेश्या मुताबक विंग दे जथे बंदक टांचेदा पुनर गठन कीता गयाई सलीम दा कतल कार देता गया मृतक नौजवान दी लाश नेडले पेंड आहन खेडी नेडियों लंग दे ड्रेन विचो ब्रामद होई मृतक दे प्रावलों थाना संदोर पुलिस को दर्च कराई ब्यान वेच आपने प्रादे कतल दा इलजाम किला रहमतगडवासी बाबा उरफ जाहिद ना दे एक व्यक्ति सर लगाया क्या आई अश्यों दे वारसनों ट्रेस कर लिया थे उसलिए वजड़ वारसनों सोचित करता है फिर उन्दे वारसी आगे पारत ने आज सफलता पूर्वक सवदेशी अडवांस एर डिफेंस सुपर सोनिक एडवांस इर डिफेंस सुपर सोनिक इंटरसेप्टर मिजाईल दा तचर्बा कीता है ए इंटरसेप्टर मिजाईल काट उचाई ते आ रही दुश्मन दी किसे वी बैलेस्टिक मेजाईल नो तबाह करन विच सम्राथ थे ए इस साल दा तीसरा सुपर सोनिक इंटरसेप्टर तचर्बा सी अफगानिसान दे काबुल विच होए एक बंब तमाके विच एक ताली लोकां दी मौत हो गई है ते 84 दे लाग पाग लोक जखमी हो गई ने ए तमाका खबर एजन्सियां ते सब्याचारक केंद्रा कोल हो आए आत्वादी जथे बंदी आईएस आईएस ने एस आतमकाती तमाके दी जिम्यवानी लईए इजनाली अजीत कबरांदा अब लेटन कटम होंदाए कुछ हो नमिया कबरांदा फिर तो हाजिर होंगे ताथ तक लेई इजाज़त देऊ साथ स्रियकाल